नमस्कार दोस्तों आज मैं बनाने वाली हूँ मुर्मुरे का लड़ू जिसे मुर्रा भी कहते हैं तो यहाँ पर हमारा कड़ाई गरम हो चुका है और यहाँ मैंने आधा सूखा नारेल ले लिया है एक चमच मैं इसमें घी डालूँगी घी गरम हो जाएगा तक उसमें मैं तीक मिनट तक उसे फ्राई करूंगी इस तरह से आप भी बना करके देखिए मुर्मुरे का लड़ू घर में बच्चों को बहुत पसंद आएगा और इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है मुर्मुरा हमारा फ्राई हो चुका है अब मैं इसमें जो नारियल घीसा हुआ था ना सोखा नारियल उसे भी मैं डाल करके एक सो दो मिनट तक उसे सीम आच में फ्राई कर लोंगी हलका ब्राउन होने तक यह देखिए ब्राउन हो चुका है अब इसे भी हम निकाल लेंगे अब मैं कड़ाई में आधा कप पाने डालूँगी पांच कप मेरा मुर्मुरा था तो मैं इसमें मैं डेर कप अगर इस गुड को घिसने जाएंगे तो एक डेर कप होता है वन अनाप तो ये मैंने साइस के चार गुड ले लिये हैं इसे हम शीरा बनाएंगे देखी कई-कई गुड लों में थोड़ा गंदर रहता है ना तो जब अच्छे से जब पीगल जागा गुड ना तो उसे मैं चलने से चान लूँगी मैं इस तरह से हसमें चान करके बनाती हूँ फिर उसके बद मैंने कड़ाई को पानी से एक बड़ दो लिया था और उस शीरा को मैं डाल करके दुबारा इससे मैं पकाऊंगी अब इससे हम चेक करेंगे बावल में मैंने पानी ले लिया है इसमें मैंने कुछ बुंदे डाले थे शीरा का तो देखिए ये पानी में ही ये देखिए गिरते जा रहा है ये इसका मतलब हमें थोड़ा समय और लगेगा और बार बार चलाते जाएंगी जिससे ये जले मत सेकेंड बार फिर मैं इससे चेक करूंगी गाईज देखिए ये शीरा ये गोला हो रहा है देखिए थोड़ा सा और मैं एक मिनिट के लिए और पकाऊंगी उससे गोला हो चुक है देखिए शीरा थोड़ा सा और पकाऊंगी इसके बाद मैं थर्ड़ बार फिर चेक करूंगी आज देखिए आसानी से ये शीरा का गोला बन चुका है अब हमारा लड़ू भी बहुत अच्छा बनेगा असानी से दिखे फोल्ड भी हो जा रहा है अब इसमें मैं इतने भी मूर्मूरे है न उसे थोड़ा करका टोड़ा करके डालूंगी और मिक्स करते जाऊंगी गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है अब पूरा मुर्मुरा डालने के बाद मैंने जो यहाँ पर ड्राय रोस्ट किया था ना कोकोनट को सुखा नारियल को हम उसे मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसके हम लड्डू बनाएंगे अच्छे सी मिक्स हो जाएगा गाईस उसके बाद मैं हातों में थोड़ा सा पानी ले लूँगी लेखे हल्का सा एकदम पानी का ड्रॉप्स लेना है दोनों हातों में लगा लूँगी उसके बाद मैं इसका लड़ू बनाऊंगी बहुत गरम है दीखे दीड़े से मैंने उठाया इसका हम शेप देंगे लड़ू का शेप देंगे अच्छे से दबादाबा करके इसे हम इस तरह से हम सभी लड़ू को बनाएंगे और बीच बीच में जैसे हात चिपकता है तो उस समय हलका सा एक ड्रॉप्स हातों में पानी डाल करके फिर हम उसके लड़ू बनाएंगे बहुत टेस्टी लगता है और एकदम क्रिस्पी भी बनता है इस तरह का लड़ू बनाने से तो आप एक बार ट्राय करके जरूर देखे दीखे मैंने बीच में फिर इसे हलका एक ड्रॉप्स लेकर के दुनों हातों में लगा ल लाएंगे अच्छे से दबा दबा के हम इसके लड़ू बना लेंगे लड़ू हमारा क्रिस्पी होगा बहुत ही टेस्टी घर में रखे तीन चीजों से हम इस तरह के लड़ू बना सकते हैं और बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगा गाईज एक बर से इस तरह से बना करके ट्राय करिए हैपी मकर संक्रांती आप सभी को